अपना Emirates ID करे अपडे दुबाई कोट ने दिया आदे नमस्कार मैं हुप्रिया जोर आप देख रहें UA खबर दुबाई में सभी निवासियों और प्रवासियों को अपना Emirates ID अपडेट करने को कहा गया है यह आदेश दुबाई के कोट ने दिया है दरसाल दुबाई कोट ने UAE के निवासियों से Federal Authority for Identity and Citizenship Custom and Port Security में अपनी Emirates ID अपडेट करने को कहा है प्राधिकरण ने अलर्ट पोस्ट करने के लिए ट्विटर का सहारा लिया जिसमें बताया गया है कि निवासी और प्रवासी बताया गया है कि निवासी और प्रवासी icp.gov.ae के official site पर जाकर और इस link पर जाकर इसके मादियम से अपनी ID को अपडेट कर सकते हैं पोस्ट में बताया गया है कि निवासी अपनी अमिराध ID को अपडेट कर रहे हैं जिसे दुबई कोट के लिए किसी भी कानूनी कालवाई के मामले में उन तक पहुंचना असान हो जाता है नहीं बता दे कि इस साल के शुरवात में संयुक तरब अमिराध की पहचान नागरिक्ता सीमा सुलक और बंदरगा सुरक्षा प्राधिकरन यानि कि ICP ने एक नया अमिराध आईडी पंजी करन फॉर्म पेश किया था बताते चले कि फॉर्म को री डिजाइन कर उसमें नया फीचर जोड़ा गया है फॉर्म के उपर बाई और आवेद को की फोटो लगाई जाएगी जिस पर कंपनी को कार्ट दिया जाएगा इस कम्पनी को कार्ट दिया जाएगा उसका नाम फॉर्म के नीचे बाई और उसके पते के साथ लिखा जाएगा ग्राहक वोईस गेटवे तक पहुंचने के लिए एक QR कोड इसमें जोड़ा गया है इस साल के शुरवात में ICP ने भी पुष्टी की थी कि Emirates ID और वीज़ जारी करने की फीस अब बढ़ गई है नई लागत ICP द्वारा प्रदान की जाने वाली सभी सेवाओं पर लागू होती है जैसा कि एक प्रतिनीदी द्वारा पुष्टी की गई है नए नियम के अनुसार अब मेरे ICP की कीमत 270 देहरम जो भारतिय मुद्रा में 6,056 रुपए कुछ पैसे होते हैं उसके बजाए अब 370 देहरम होंगे जो कि भारतिय मुद्रा में 8,300 रुपए होते हैं वाई एक महीने का विजट वीज़ा जारी करने का शुल्क भी बढ़ गया है पहले या 270 देहरम था यानि की 6,056 रुपए थे अब इसके बजाए अब ये 370 देहरम हो गया है यानि की 8,300 रुपए इसके लिए आपको इससो लिक भुगतना होगा वाई आपको बदा देए कि UAE में रह रहे हैं प्रावासियों के लिए खुश खबरी है दरसल सायोंक तरब अमिरात में Emirates ID Card और Passport Renewal के लिए एक नई सुविदा की घोशना की गई है UAE में एक नई सेवा लांच की गई है जिसकी मदद से UAE से बाहर रहते हुए भी Emirates ID Card और Passport को Renewal किया जा सकेगा यानि की ने दुनिया के किसी भी कोने से Renewal करा सकते हैं Federal Authority for Identity and Citizenship Customs and Port Security के द्वारा की गई या पहल लोगों के लिए काफी मददगार साबित होने वाली है लोग इस सेवा का लाब कुछ सर्तों के साथ उठा सकते हैं इस सिवा का लाब उठाने के लिए आवेदक को खुद ही स्मार्ट अप्रिकेशन के द्वारा आवेदन करना होगा उन्हें या पुछी करनी होगी कि सभी डॉक्यूमेंट्स उनके ही हैं मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा यूए में ही आवेदन करवाता है और वक्षुद देश के बाहर रहता है तो उसका आवेदन रद कर दिया जाएगा आवेदन के लिए जिस फोटो का अस्तमाल कर रहे हैं उसका बैक्ग्रांड क्लियर होना चाहिए और साधा होना चाहिए ठेसोर डॉट पर इंच का रिजल्योसर नूट्रल फेशियल एक्स्प्रेशन हाई क्वैलिटी पिक दोनों आखे खुली हुई कलर कॉंट्राक्स लेंस का अस्तमाल नहीं करना है ऐसी तस्वीर आपको इसमें लगानी है तो यह थी दमाम कबर बने रहे हैं ऐसी खब्रों के लिए UAE खबर बर